मुकेश डालमिया ने जिला परिषद के लिए किया नामांकन पत्र दाखिल। उपमंडल के गाँव बड़वा के युवा उद्योगपति मुकेश डालमिया को सर्व समाज ने दिया अपना जन समर्थन। भिवानी में अपने पूरे जन समर्थन के साथ में भरा नामांकन पत्र। हरियाणा में बजे पंचायत चुनाव के बिगुल में लगातार उतार चढ़ाव आते आ रहे हैं। जहाँ एक तरफ लोगों में नामांकन भरने की दौड़ लगी हुई है, वहीं दूसरी ओर कई उम्मीदवार एक दूसरे के गिले शिकवे दूर करके मनाने में जुटे हुए हैं। इसी तरह ही कल ही उपमंडल के सबसे बड़े गाँव बड़वा से रामलीला मैदान से सर्वजातीय मीटिंग करके ग्रामीणों ने मुकेश डालमिया को जिला परिषद का उम्मीदवार बनाया और उसके समर्थन में हुंकार भरी, जिसके बल पर आज मुकेश डालमिया ने सभी ग्रामवासियों और वार्ड वासियों का सहयोग और समर्थन मिलते ही एक्शन मूड में आ गए और आज भिवानी पहुंचकर जिला परिषद वार्ड 22 से अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। मुकेश डालमिया ने कहा कि लोगों के मिले अपार प्यार और स्नेह की बदौलत ही चुनाव मैदान में उतरे हैं और अब यह चुनाव आमजन का चुनाव है और सब इसमें बढ़ चढ़कर सहयोग करें। मुकेश डालमिया ने नामांकन पत्र दाखिल करने से पहले पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि जिला परिषद के लिए आज नामांकन दाखिल कर रहे हैं और यह मेरे लिए एक बेहद खुशी का क्षण है कि कल गाँव के सभी जाति के लोगों ने मिलकर मेरे को जिला परिषद का उम्मीदवार बनाया और मेरे को इस लायक समझा कि मैं वार्ड के लोगों की सेवा कर सकूँ। मैं उनके विश्वास को कायम रखते हुए पूरे गाँव के हर एक व्यक्ति से संपर्क करके चुनाव में मतदान की अपील करूँगा और यहाँ के आमजन के हर एक कार्य में अपना योगदान अदा करूँगा। उन्होंने कहा कि अगर वार्ड के लोग मुझे विजयी बनाते हैं तो मैं यहाँ के लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरने का काम करूँगा। उन्होंने कहा कि लोगों का भारी जन समर्थन उनको मिल रहा है और आसपास के अनेक लोग खुलकर सामने आ रहे हैं और खुले मन से उनका समर्थन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस बार चुनाव में एक नई लहर पैदा हुई है, जिसके अंदर हर एक व्यक्ति एक नई उम्मीद के साथ अपना मत का प्रयोग करेगा और एक नई सशक्त उम्मीदवार को अपना मतदान करके मुकेश डालमिया ने अपने वार्ड के सभी आमजन से अपील की कि पिछले कई वर्षों से समाज की सेवा में उन्होंने अपना योगदान दिया है, जिसकी बदौलत आज लोग उनको अपना आशीर्वाद दे रहे हैं और यह आशीर्वाद उनका हमेशा बना रहे तो एक दिन सिवानी इलाके को एक नई दिशा देने का वह काम करेंगे। इस अवसर पर भिवानी जिला परिषद के नामांकन भरने के दौरान वार्ड नंबर 22 के अनेक गाँव के लोग मौजूद रहे। सिवानी मंडी से रवि खटाना के साथ मनोज जांगड़ा की रिपोर्ट।